Hello friends, welcome to my YouTube channel C K food में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं masala Maggi. चलो उसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में दो गिलास पानी लिया है, जो गर्म होने के लिए रख दिया है। देखिए हमारा जो पानी है वो गर्म हो गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये प्याज। मैंने एक प्याज को हाफ सर्कल के स्लाइस में काट लिया था। हमने प्याज को पलटे की सहायता से अलग अलग कर लेना है ताकि हमारे जो प्याज हैं इसके स्लाइस अलग अलग हो जाएं। अब हम इसके अंदर डालेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी मैंने लंबे लंबे स्लाइस में काट लिया था। अब हम इसके अंदर डालेंगे Soya chunks. Soya chunks के अंदर चिकन से भी ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसको आप ज़रूर खाएं और अपने बच्चों को भी ज़रूर खिलाएं। ये देखिए हमारे जो वेजिटेबल्स और Soya chunks हैं वो बॉईल होने शुरू हो गए हैं। और अब हम इसके अंदर डालेंगे ये दो कटी हुई बारीक हरी मिर्च, नमक डालेंगे हम अपने स्वाद के अनुसार। मैं इसके अंदर आधा चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी, पीसी हुई लाल मिर्च और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे मैगी मसाला, जो मैगी के पाउच के अंदर ऑलरेडी होता है। इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसके अंदर डालेंगे मैगी। मैगी को अब ज़्यादा अच्छी तरह से ना मिक्स करें ताकि ये बीच में टूट ना जाए। हमने इसको लंबे लंबे ही रखने हैं। अब हम इसको पलट देंगे ताकि हमारी जो मैगी है वो दूसरी तरफ से भी गल जाए और ये बीच में से ना टूटे। आप इसको बार बार हिलाते रहें। देखिए हमारी जो मैगी है वो बॉईल होनी शुरू हो गई है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर के स्लाइस। हाफ सर्कल में मैंने वो भी काटे थे। अब डालेंगे इसमें अमूल की फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास आपके घर की क्रीम है तो आप उस घर की क्रीम भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी मेयोनीज़, ये ज़रूरी नहीं है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
आप इसको बार बार हिलाते रहें ताकि हमारी जो मैगी है वो वेजिटेबल्स के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और गैस स्लो कर दें ताकि जो मैगी वो नीचे ना लगे। देखिए हमारी जो मैगी है वो बॉईल हो रही है, अच्छी तरह से पक गई है मेरी मैगी। आप इसको बार बार बीच में हिलाते रहें। अब हम इसके अंदर डालेंगे paneer, जिसको मैंने पहले ही कद्दूकस कर लिया था। हम paneer को मैगी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मेरी जो मैगी है वो बनकर तैयार हो गई है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, कितनी कलरफुल लग रही है हमारी मैगी, जिसके अंदर मसाले भी हैं और वेजिटेबल्स भी हैं। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.